नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। कोरोना महामारी से लड़ते हुए, भिड़ते हुए एक बार दोबारा आपके साथ मैं खड़ी हुई हूं उन तमाम जरूरी ज्वलंत सवालों से रूबरू होते हुए जिन्होंने इस समय भारत को घेर रखा है चारों तरफ से, जो सवाल उठा रहे हैं मोदी सरकार पर, योगी सरकार पे, तमाम सरकारों पर, और उजागर कर रहे हैं उनका अमानवीय जन विरोधी चेहरा। वह बता रहे हैं कि किस तरह से जिस समय देश लाशों के ढेर में तब्दील हो रहा है, मरघट बन रहा है भारत, ऐसे समय हमारे हुक्मरान किस तरह से चलते चलते आखिरी क्षण तक भी पीआर करने, अपनी छवि को सुधारने के लिए लगे हुए हैं, बजाय इसके कि वह ऑक्सीजन का इंतजाम करें। एक महीने से अधिक समय हो गया है दूसरी लहर को आए हुए, लेकिन हम पाते हैं कि अभी तक कोई सेंट्रल नोडल एजेंसी नियुक्त नहीं की गई है। यहां पर जनता ही जनता से मदद की गुहार कर रही है। आखिर सरकार नदारद क्यों है? यहां मैं आपके साथ ये साफ-साफ कहना चाहती हूं कि यह कोई मामूली लापरवाही नहीं, यह इंडियन सिटीजन, भारतीय नागरिकों के प्रति आपराधिक लापरवाही है जो बरती गई है ऊपर से लेकर नीचे तक। जिस तरह से हमें जो नजारा दिखाई दे रहा है वो रोंगटे खड़े करने वाला है। रोज ही लोग मर रहे हैं, मरते हुए गुहार लगा रहे हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक हाहाकार मचा हुआ है। लेकिन हमारी सरकारें किस तरह से मजे ले रही हैं सत्ता के। आप देखिए, 5 राज्यों में चुनाव कराया। इन राज्यों में जिस तरह से चुनाव हुआ, चुनाव रैलियां हुई, उसे लेकर हाईकोर्ट ने गहरी फटकार चुनाव आयोग को लगाई। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग के अधिकारियों के खिलाफ आपराधिक मुकदमा दर्ज होना चाहिए। लेकिन सब कुछ होता रहा, सर, परिणाम हमारे सामने आ गए हैं, लेकिन उसके बाद भी इस समय दुनिया के 40 से अधिक देश मदद के लिए पेशकश कर चुके हैं। 25 अप्रैल को पहली मदद भारत पहुंची सिंगापुर से, 25 अप्रैल। आज हम जब आप बात कर रहे हैं 4 मई है, तब से लेकर आज तक इसके वितरण के बारे में कुछ भी अभी तक निर्धारित नहीं हो पाया है।
बहुत टाइम लगा रही है सरकार और जिस तरह की अनदेखी कर रही है इस मदद पर, उससे लगता है कि उसे बिल्कुल चिंता नहीं कि भारतीय नागरिकों को बचाया जाए कि नहीं बचाया जाए। इस बारे में एनडीटीवी में जो खबर आई है वह देखने लायक है। उससे पता चलता है कि किस तरह से यह मदद अभी तक गोदाम में पड़ी है। जो ऑक्सीजन आया हुआ है वो वैसे का वैसा ही पड़ा हुआ है। जो बाकी इंस्ट्रूमेंट्स आए हैं, बाकी जो उपकरण आए हैं, वैक्सीन आई है, वह अपनी जगह से हिली तक नहीं है। यह बताइए कि आप और हम सुबह शाम रात पूरे समय सोशल मीडिया, अपने मित्रों को तमाम जगहों पे तड़पते हुए देख रहे हैं। हर जगह लोग मदद की गुहार लगा रहे हैं। क्या आला अधिकारी और क्या मजदूर, सारे लोग दर दर भटक रहे हैं। तमाम अस्पतालों में ऑक्सीजन की भयानक किल्लत है और ऐसे में गुरुद्वारे तो ऑक्सीजन लंगर खोल रहे हैं, लेकिन सरकार जो ऑक्सीजन आई हुई है उसके वितरण के लिए तैयार नहीं। क्यों? क्योंकि उसकी चिंता बिल्कुल दूसरी है। अभी तक उसकी चिंता बंगाल को जीतने, तमिलनाडु को जीतने, बाकी राज्यों को जीतने में थी। आज उसकी चिंता है इन राज्यों में नफरत फैलाने की। उसका पूरा का पूरा मैकेनिज्म इन राज्य सरकारों में नफरत फैलाने के लिए काम कर रहा है। लाशें हैं तो क्या हुआ, लाशों को जलने की जगह नहीं मिल रही तो क्या हुआ? प्रधानमंत्री को तो अपना नया घर चाहिए, प्रधानमंत्री को चाहिए नई संसद। इसके लिए बीस हजार करोड़ से अधिक की राशि वह खर्च करने को तैयार हैं। जिस समय देश इतने गंभीर संकट से गुजर रहा है, जिस समय लोगों को दवाएं नहीं मिल रही, इंजेक्शन नहीं मिल रहे, वैक्सीन नहीं मिल रही, उस समय मोदी सरकार क्या करती है कि जो सेंट्रल विस्ता परियोजना है, यानी वह परियोजना जिसके तहत नई संसद बननी है, प्रधानमंत्री का नया घर बनना है, बाकी और लोगों के लिए घरों का निर्माण होना है, उसको एनवायरमेंट क्लियरेंस देती है। उसे एसेंशियल सर्विसेज में डाला जाता है ताकि प्रधानमंत्री का घर और नई संसद बनने में कोई रुकावट ना आए। अस्पताल बन रहा है नहीं बन रहा है ये कोई खबर नहीं है, लेकिन खबर यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया घर अगले साल दिसंबर तक तैयार हो जाएगा और इसके लिए सारी मशीनरी बिल्कुल 24 घंटे काम कर रही है। यह हो रहा है हमारे प्यारे भारत देश में, जिस पे चर्चा न्यूनतम है। आपको यहां यह भी बता दें कि जितने पैसे में यह सेंट्रल विस्ता बन रहा है, वही पैसा अगर भारत सरकार वैक्सीन पर लगाती, उतनी ही राशि में देश के हर नागरिक का वैक्सीनेशन किया जा सकता था, किया जा सकता है। जरूरी है यह मांग उठाई जाए।
एक तरफ केंद्र सरकार को प्रधानमंत्री के घर की चिंता है, वहीं दूसरी तरफ गृह मंत्री के बेटे Jay Shah के बिजनेस की चिंता है। आईपीएल इसी महामारी के दौरान चलता रहा, अब बंद हुआ, वह भी तब जब कुछ खिलाड़ियों को कोरोना हो गया। ये जो नृशंस चेहरा है सरकार का, यह जो भयानक तांडव दिखाई दे रहा है मौत पर, यह निश्चित तौर पर हर नागरिक को डराने वाला है। क्योंकि हम सरकारें चुनते हैं इसलिए कि जब हम संकट में हों, जब हमारा पैसा हम पर खर्च होना हो, तब वह किसी और पर ना खर्च किया जाए। सरकार की जिम्मेदारी, अकाउंटेबिलिटी उसके नागरिक के प्रति होती है। यहां व्यक्ति पूजा और व्यक्ति को स्थापित करने में जो पूरा का पूरा सरकारी तंत्र लगा हुआ है, वह बहुत ही खौफनाक मंजर पेश कर रहा है। एक महीने के समय में सिर्फ अप्रैल में जो अभी डेटा सामने आया है, 70 लाख से अधिक भारतीय नागरिक अपना रोजगार, अपनी नौकरी गंवा चुके हैं। जिस समय देश की जनता लाशों से जूझ रही है, ऑक्सीजन की कमी से हाहाकार कर रही है, उस समय देश की राजधानी दिल्ली में, दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई चलती है। सुनवाई में केंद्र सरकार कहती है कि ये जो मौत है या ऑक्सीजन का संकट, वो रेटोरिक है। उस पे दिल्ली हाई कोर्ट फटकार लगाता है और कहता है, आप अंधे हो सकते हैं, हम अंधे नहीं हैं। आपको शर्म नहीं आती इतनी घिनौनी बात करने की? जिस समय लाशें हमें दिखाई दे रही हैं, उस समय आप इस तरह की अशोभनीय भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। आलम असंवेदनशीलता का इस तरह से बढ़ गया है कि तमाम हाई कोर्टों को दखल देना पड़ रहा है, उन्हें हस्तक्षेप करना पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट को उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार लगाते हुए कहना पड़ रहा है कि ऑक्सीजन की कमी पर कोई अगर हाहाकार करता है, ट्वीट करता है, बाहर आता है, उसके खिलाफ आप एफआईआर नहीं कर सकते। यह हाल है कि लोग, सरकार चाहती है कि लोग मरते रहें लेकिन अपनी आवाज ना उठाएं, चिल्लाएं नहीं, मदद के लिए लोग ना आए। हमने देखा है पिछले दिनों में कि किस तरह से दूसरों को मदद करने के लिए जब लोग गए, उनके खिलाफ एफआईआर हुए। यह सब कुछ इस आजाद भारत में ऐसे दौर में हो रहा है जब लाशों की सही गिनती करने के लिए सरकार के पास मैकेनिज्म नहीं है। इसी बीच दिखाई दे रहा है कि पश्चिम बंगाल में ममता की सरकार बनने के बाद हिंसा का दौर शुरू हुआ है, जिस पर बहुत गंभीर चिंता तमाम दलों ने जताई है।
तमाम दलों का कहना है कि Mamata Banerjee अब इस बात की आड़ नहीं ले सकती कि भाजपा या और बाकी गुंडे यह कर रहे हैं। उनका कहना है कि यह जिम्मेदारी इस समय Mamata Banerjee और उनकी सरकार की है कि बदले की कार्रवाई ना हो। निश्चित तौर पर यह बहुत शर्मनाक है, बहुत चिंतनीय है। लेकिन वहीं इसके साथ साथ हमें दिखाई दे रहा है कि इसमें भी भारतीय जनता पार्टी ध्रुवीकरण का खेल खेल रही है। उसके तमाम आला नेता जो चुनाव हार गए, वे हिंदू मुसलमान वाले ट्वीट कर रहे हैं, वे फेक न्यूज फैला रहे हैं, वे गलत खबरें फैला रहे हैं, जिसे पश्चिम बंगाल पुलिस को ट्विटर पे जारी करना पड़ता है कि ये खराब गलत खबर है। तमाम राजनीतिक दलों को कहना पड़ता है कि ये जो हिंसा दिखा रहे हैं ये असल हिंसा नहीं है। और तो और जो सिने अधिकार अभिनेत्री हैं कंगना रनौत, उनके ट्विटर अकाउंट को खत्म करना पड़ता है ट्विटर को। क्यों? क्योंकि वह हिंसा का आह्वान करती हैं। वह अपने प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कहती हैं कि आप विराट रूप अख्तियार करिए, दोबारा 2000 वाला, और ये जो हिंसा चल रही है इसका बदला लीजिए। इसके बाद जो दबाव पड़ा ट्विटर पर, उस ट्विटर अकाउंट को खत्म किया गया। लेकिन नफरत का जाल बहुत तगड़ा फैलाया जा रहा है। ऐसे समय जब लाशें गिर रही हैं, लोग ऑक्सीजन से मर रहे हैं, ऐसे में बंगाल में हिंसा का होना और उस हिंसा की आड़ में ध्रुवीकरण करना, हिंदू मुसलमान करना, निश्चित तौर पर यह बताता है कि आने वाले दिन खतरनाक होने जा रहे हैं। जो दौर चल रहा है वह निश्चित तौर पर हमारे आपके हर एक भारतीय के लिए बहुत भारी है। हम सबको मिलकर एक दूसरे की जिंदगी बचानी है। जिंदगियों से बड़ा कुछ और नहीं है। कोशिश करनी है कि सरकार को जवाबदेह बनाया जाए। यह कोशिश हम और आप मिलकर जारी रखेंगे। देखते रहिए NewsClick, लाइक करिए, शेयर करिए Khoj Khabar. नमस्कार।